हेलो दोस्तों, नमस्कार। My name is Pramod and you are watching concept class. आज का टॉपिक बहुत स्पेशल टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है। जनरली हमें इसका एक पहलू के बारे में तो जानकारी है, लेकिन दूसरा पहलू जो है उसको बहुत लोग इसको नहीं जानते। आज हम बात करने वाले हैं do, does और did के दो डिफरेंट कॉन्सेप्ट के। एक जो टेंस में यूज होता है और जनरली हम टेंस में उसको परिचित हैं, टेंस, टेंस के वाक्यों में इसको हम जनरली देखते ही हैं इंट्रोगेटिव के रूप में या नेगेटिव के रूप में। लेकिन do, does और did का एक और वर्जन होता है जो एम्फेटिक वर्जन होता है, किसी भी अफर्मेटिव सेंटेंस को बल प्रदान करने के लिए या उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक दबाव क्रिएट करने के लिए हम do, does और did को यूज करते हैं। आइए इस कॉन्सेप्ट को हम सीखते हैं। आइए do, does और did का टेंस वाइज क्या यूज होता है इसको हम देखते हैं। जनरली हम प्रेजेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे क्या, क्या आप खेलते हैं, क्या आप खाना बनाते हैं, क्या आप प्रश्न पूछते हैं, क्या आप कार चलाते हैं, क्या आप नॉवेल लिखते हैं, क्या आप, अ, आम खाते हैं, क्या आप फोटो लेते हैं, तो जन, क्या आप चाय लेते हैं, तो लेने के लिए टेक यूज हुआ, खाने के लिए ईट यूज हुआ, ठीक है, राइट लिखने के लिए हुआ। तो जनरली जो रूटीन वर्क से जो भी प्रश्न पूछते हैं हम प्रेजेंट से पूछते हैं, प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट में पूछते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में पूछते हैं। जैसे पैटर्न में दिया हुआ है क्या, do you play cricket, क्या आप क्रिकेट खेलते हैं, do you, तो उत्तर क्या आएगा, आई प्ले क्रिकेट। क्वेश्चन मेरे से था, do you करके था, दो व्यक्ति हैं, पहला व्यक्ति सामने वाले से क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसका रिप्लाई क्या होगा, आई प्ले क्रिकेट। या अगर उसका उत्तर नेगेटिव है तो क्या होगा, I don't play cricket, I don't play cricket. या do you cook food, I तो करता है तो क्या है, पॉजिटिव आंसर क्या आएगा, आई कुक फूड या I don't cook food. याद रखिए do या does का प्रयोग या did का प्रयोग सिर्फ कंफर्मेशन के लिए होता है। इंट्रोगेटिव जो क्वेश्चन होते हैं, इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो होते हैं, वो सिर्फ कंफर्मेशन के लिए होते हैं कि आपका उत्तर पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, अर्थात यस है कि सिर्फ नो है, उसमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं मांगी जाती है। इसी प्रकार does your father writes novel, क्या आपके पिता जो है, does your father write novel, does your father write novel, तो यहाँ राइट बस आएगा, राइट नॉवेल, ठीक। तो आपका उत्तर क्या आएगा, my father rights. अब ये राइट का क्या हो जाएगा, राइट्स हो जाता है। क्यों हो जाता है, क्योंकि अगर जो वर्ब है उसमें एस या ई एस जुड़ जाता है। अब किसमें एस और किसमें ई एस अगर की बात आते हैं, अगर लास्ट में अगर आपका जो व्यंजन है, वर्ड, वो जो भी वर्ब यूज होता है उसके लास्ट में अगर क्या है व्यंजन है तो उसके आगे सिर्फ एस लगता है। लेकिन अगर वॉवेल है या लास्ट में O X Z S H double S या सी एच है, ठीक, तो उसके आगे हम ई एस को जोड़ते हैं। जैसे देखिए यहाँ राइट है, ऑलरेडी ई है तो सिर्फ एस लगाते हैं, आखिर अंत में क्या हो गया, ये ई एस हुआ। या टेक है तो इसको क्या बनाते हैं, टेक्स, तो आखिरी में ई एस आना चाहिए, ठीक। तो इतना आपको समझ में आया होगा। तो ये जो है डू और डज जो है एक रूटीन के लिए होता है, ये नॉर्मल टेंस में हम यूज करते हैं, ठीक है। इसी प्रकार डिड की अगर बात करते हैं, डिड में देखिए, डिड में, डिड में भी कुछ नहीं है, जहां जैसे ही do does और डिड का प्रयोग होगा उस सेंटेंस में हमेशा याद रखिए वर्ब का पहला फॉर्म ही यूज करना है। Do does did जैसे ही आता है इसके साथ वर्ब का पहला फॉर्म ही यूज होगा, एक तरह से आप उस दिमाग में बैठा लीजिए। डिड से अगर क्वेश्चन करते हैं तो पास्ट के, पास्ट के बारे में होता है। क्या, जैसे for example did you play cricket, क्या आप क्रिकेट खेलते थे? Did you play cricket, क्या आपने, क्या आप क्रिकेट खेलते थे, क्या आपने क्रिकेट खेला? दोनों एक, दोनों का मतलब एक ही है। तो आपका जो उत्तर होगा वो फिर से दो हिस्सों में बटेगा, या तो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। अगर पॉजिटिव होगा तो याद रखिए हमेशा सब्जेक्ट के बाद दूसरे नंबर पे वर्ब का सेकंड फॉर्म का ही यूज करना है। पहला नंबर ये, दूसरे नंबर पर ये, तो दूसरे नंबर पे वर्ब का सेकंड फॉर्म हम यूज करते हैं, तो ठीक। या आपका उत्तर अगर नेगेटिव होता है तो यहाँ देखिए डिंट लग गया। अब इसको डिन पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, डिन या फिर डिंट। इसको डिडंट नहीं कहा जाता, इसको पर क्या पढ़ते हैं, डिन पढ़ते हैं या फिर डिंट पढ़ते हैं, इसको डिडंट नहीं कहा जाता, वो गलत होता है। तो आपका उत्तर क्या होगा, I didn't, I didn't play cricket, मैं क्रिकेट नहीं खेलता था। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, did you cook food, क्या आप खाना बनाते थे, क्या आपने खाना बनाया? तो आपका उत्तर क्या होगा, I cooked food, I cooked food, second form का यूज करूंगा, सेकेंड फॉर्म का, I cooked food. या आपका उत्तर अगर नेगेटिव होगा तो आप क्या बोलेंगे, I didn't cook food, I didn't cook food, ठीक है। इसी प्रकार एक दूसरा एग्जाम्पल देखिए, did your father drive, did your father drove a car, did your father drove a car, क्या, क्या आप, sorry, did your father drive a car, क्या आपके पिता जो है कार चलाते हैं। Did your father drive a car, यहाँ वर्ब का पहला फॉर्म का उपयोग होगा, ना कि सेकंड फॉर्म का। लेकिन जब आपका उत्तर आता है तो आप उत्तर में हमेशा क्या लिखते हैं, अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म का आप उपयोग करेंगे। कैसे, My father drove a car, my father drove, my father drove a car. Object में अ कार लिख सकते हैं, my father drove a car. तो या आपका उत्तर अगर नेगेटिव है, रिप्लाई नेगेटिव ही आ सकता है, तो my father didn't, my father didn't, देखिए डिन लग गया तो वर्ब का first form drive a car, आप ऐसा बोल सकते हैं। आप इसको क्वेश्चन को और एक और क्वेश्चन बोल सकते हैं, did your father, did your father take picture, did your father take picture. यहाँ वर्ब का पहला फॉर्म टेक आया, उससे रिप्लाई जब होगा, आंसर होगा तो क्या होगा, my father took picture, my father took picture, verb का सेकेंड फॉर्म का यूज करते हैं। और अगर रिप्लाई आपका नेगेटिव है तो क्या बोलेंगे, my father didn't take picture, यहाँ वर्ब का पहला फॉर्म में ये कन्वर्ट हो जाता है। तो ये do, does और did का टेंस वाइज जो होता है एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। I hope इतना आपको समझ आएगा। आइए आगे हम इसके एम्फेटिक वर्जन को देखते हैं। एम्फेटिक का मतलब क्या होता है इसको हम जानने का प्रयास करते हैं। एम्फेटिक का मतलब होता है बल देना या जोर देना। आपने कई बार सुना हो, मैं जाता तो हूँ, मैं खाता तो हूँ, मैं प्रश्न पूछता तो हूँ। भाई जो भी काम चल रहा है आप उस काम को उस सेंटेंस में आप क्या लगा रहे हैं, एक प्रकार का बल दे रहे हैं। मुझे कॉल जरूर करना, मुझे कॉल जरूर करना, या मैं कॉल करता तो हूँ, तो ये जरूर जो बोल रहा हूँ या करता तो हूँ बोल रहा हूँ, ये क्या है, उस वाक्य को बल प्रदान करता है, जोर देने, उस सेंटेंस में एक तरह से जोर लगाया जाता है, उसी को हम बोलते हैं एम्फेटिक यूज। ठीक है, अब एम्फेटिक यूज हम किसका देख रहे हैं, do, does और did का, इसी का जनरली यूज करते हैं हम लोग। Do और does आपका सिंपल प्रेजेंट में यूज होगा, सिंपल प्रेजेंट के अफर्मेटिव सेंटेंस में, अफर्मेटिव सेंटेंस में केवल, और did का सिंपल पास्ट के अफर्मेटिव सेंटेंस में यूज होता है। याद रखिए ये सिर्फ अफर्मेटिव सेंटेंस में यूज होते हैं, नेगेटिव में नहीं, क्योंकि नेगेटिव वाले सेंटेंस में किसी प्रकार का जोर नहीं दिया जाता है। हम कोई बात जो कोई स्वीकार करता है हम उसी पर ही क्या करते हैं, जोर देते हैं। अगर वो नेगेटिव होता है तो हम उस पर फिर जोर नहीं देते हैं। आइए इसे कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझते हैं। Do, does और did का जब भी प्रयोग करेंगे तो हम इस स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे, जब भी हम इसको एम्फेटिक यूज करेंगे, एम्फेटिक वर्जन में यूज करेंगे। ठीक है, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, फिर do या फिर does या फिर did होगा, उसके बाद हमेशा वर्ब का पहला फॉर्म का उपयोग करेंगे। याद रखिए do, does और did, इसके बाद हमेशा वर्ब का पहला फॉर्म का उपयोग करेंगे, फिर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको रखेंगे। अफर्मेटिव सेंटेंस में होना चाहिए, नेगेटिव में नहीं होना चाहिए। आइए एग्जाम्पल के से समझते हैं कि जब नॉर्मल बोलते हैं और जब हम एम्फेटिक वर्जन में do does did का उपयोग करते हुए बोलते हैं तो क्या अंतर होता है। देखिए फर्स्ट एग्जांपल देखिए, I play cricket, मैं क्रिकेट खेलता हूँ। लेकिन अगर मैं बोलता हूँ I do play cricket, मैं क्रिकेट खेलता तो हूँ या मैं क्रिकेट जरूर खेलता हूँ, तो इसमें अंतर हो गया। I play cricket, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, I do play cricket, मैं क्रिकेट जरूर खेलता हूँ या मैं क्रिकेट खेलता तो हूँ। You call मी, तुम मुझे कॉल करते हो, और you do call मी, तुम मुझे कॉल करते तो हो या तुम मुझे कॉल जरूर करते हो। ऐसा अगर आया तो डू का यहाँ जो पार्ट है वो क्या है, जोर देने के लिए, उस सेंटेंस में जोर देने के लिए, बल देने के लिए उपयोग हो रहा है। We give smile, हम स्माइल देते तो हैं, हम स्माइल देते हैं। अब we do give smile, हम स्माइल देते तो हैं। We give smile, हम स्माइल देते हैं। We do give smile, हम स्माइल देते तो हैं। तो यहाँ डू क्या कर रहा है, जोर लगा रहा है इस सेंटेंस में। इसी प्रकार does वाले पार्ट में देखिए, he helps poor, helps verb में एस लगा है, यानी यहाँ does वाला है, एक भाग पहचान इसकी, और दूसरा क्या है यहाँ third person singular number, he she it या कोई नाम, तो वहां हमेशा does का यूज होता है, ठीक है। तो अफर्मेटिव में एस या ई एस लगता है, तो he helps poor, वह गरीबों की मदद करता है। अब उसी को हम एम्फेटिक यूज करेंगे तो क्या होगा, he does help poor, वह गरीबों की मदद करता तो है। सी गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाती है। She does go to school, वह स्कूल जाती तो है, ठीक है। दे मोप the floor, वे पोछा लगाते हैं, वे पोछा लगाते हैं। They do mop the floor, they do mop the floor, वे पोछा लगाते तो हैं या वे पोछा जरूर लगाते हैं। तो यहाँ हम डू का, does का, ठीक है, हम एम्फेटिक यूज करते हैं। I hope इतना आपको समझ में आया होगा। अब did का एग्जाम्पल देख के उसको थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, I played cricket, यहाँ सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये सिंपल पास्ट को बताता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज किया है, यानी सिंपल पास्ट का एग्जाम्पल है। इसका मतलब होता है सिंपल ही होता है, I played cricket, मैं क्रिकेट खेलता था। लेकिन अगर मैं ये बोलता हूँ कि I did play cricket, यहाँ देखिए did जैसे यूज हुआ, प्लेड का प्ले हो गया, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद हमेशा वर्ब का सेकंड फॉर्म यही बताता है कि वो पास्ट है, पास्ट सिंपल का क्वेश्चन है, सिंपल पास्ट का क्वेश्चन है। तो यहाँ आई के बाद सब्जेक्ट का सेकंड फॉर्म यूज कर लिए हमने, और उसके बाद हम क्या करेंगे, वर्ब का पहला फॉर्म का फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। I did play cricket, इसका मतलब क्या हुआ, मैं क्रिकेट खेलता तो था, मैं क्रिकेट खेलता तो था। You asked question, तुम प्रश्न पूछते थे। अगर एम्फेटिक यूज किया तो क्या हुआ, you did ask question, तुम प्रश्न पूछते तो थे। तो थे के लिए did लगाएंगे हम। सी रिमेंबर्ड हर फ्रेंड, वह अपने दोस्तों को याद करती थी, याद करती थी। अब एम्फेटिक यूज किए तो क्या होगा? She did remember, she did remember, she did remember her friends, अर्थात वो अपने दोस्तों को याद करती तो थी, तो थी। Did, did क्या है? तो थी को बता रहा है। डू क्या है? तो है। डज क्या बता रहा है? तो है। ठीक है, I hope इतना आपको समझ में आया होगा do, does और did कैसे हम एम्फेटिक यूज करते हैं do, does और did का।